अदाब नमशकार में उस सेद मौमद हसन और आप देख रहें निम्रानियूद पिछले दिनों जब बसंद कुंज में प्रोटेस चल रहा था वहां के लोगों की मांग थी कि उन्हें वहां पर पानी सही नहीं मिल रहा है वहां पर बिजली सही से नहीं आ रही उस वक्त वहां के लोगों को आश्वासन दिया था कि जब मांसूल सत्रे शुरू होगा तो मैं विधान सबा में आपकी आवाज उठाओंगा और आपकी आवाज सारे निताओं के सामने रखोंगा आपकी आवाज मुख्यमंतरी के सामने रखोंगा और आज के दिन जब मांसूल सत्रे चल रहा है उस वक्त रविदास महरोत्रा ने ये आवाज अकबर नगर वालों की आवाज विधान सभा में उठाई है उन्होंने बहुत चारे मुद्दे अकबर नगर के लोगों को जो हो रहे हैं तकलीफे जो हो रही है और अकबर नगर में जिस तरीखे से घरों को तोड़ा गय करीब लोग हैं उनको बेदेखल करने का अभिहान चल ला है उनके मकानों को धुस किया जा रहा है और जो वैद मालिक हैं उनके मकान और दुकानों पर भी बुल्डोज करके बल पुरुवक धुस किया जा रहा है लोग सबाचुनाओं के बाद मानिवर यहां अक्बर नगर बस्ती है उस अक्बर नगर बस्ती में एक हजार आज़ दस मकान थे उन सारे मकानों को और इस दस दुकाने थी उनको धुस्त कर दिया गया उनको वहाँ पर बच्चे और मैलाएं चीकती रही चिलाती रही लेकि तुछी कोई बात नहीं सुनी गई और उनके मकानों को धुस्त करने का काम किया गया मकानों के साथ साथ अध्यक जी वहाँ पर तीन मस्जिदे और दो मदर्सों को भी धुस्त कर दिया गया और यही नहीं मानिवर वहाँ पर छे बहुत प्राचीन मंदिर थे जो सरकार मंदिर के नाम पर जनता से वोट पांगती है उसी सरकार ने अकबर नगर में छे पराचीन मंदिरों को भी धुस्त करने का काम कर दिया और उन लोगों को अकबर नगर से उजार करके बसंद कुछ कारोनी में मकान दिये गए और अब उन लोगों से 4,80,000 रुपे मगे जा रहे है वह ना पीने के पानी की वस्ता है ना वह सोचाले की वस्ता है ना बिजली की वस्ता है और दूर दूर तक कहीं कोई भी ना कुछ दुकान है ना कुछ स्कूल है अकबर नगर के अंदर 500 बच्चे पढ़ते थे एक हाई स्कूल में उस स्कूल को भी तोड़ दिया गया और वो अब बच्चे वहाँ पढ़ भी नहीं पा रहे हैं इस तरीके से मानिये अध्यक जी अकबर नगर के अंदर गरीबों को जाड़ने का काम किया है कि इसके कोई और मिसाल नहीं मिलती है बारा हजार लोग वहाँ पर रहते थे अठारों दस बकान थे और सारे बकानों को तोड़ने के बाद भी वहाँ पर उन लोगों की गुश्था नहीं करी गई और कहा गया एक गुजराट की कंपनी है जो सारर बती रिफर्ण बना रही है कुक्रेल नाले को कहा गया कि नदी है और यहां पर सार्बती रिफर्ण जो कंपनी है वो यहां पर बनाएगा प्लांट लगाएगी और उस प्लांट लगाने के नाम पर गुजराट की यह कंपनी को उसको भलका देने के लिए 12,000 से अधिक गरिवों के बकानों को तोड़ने का काम किया गया अद्बर नगर में बकान तूटे उसके बाद मन्वर वहाँ पर लखिनव शहर में अबरार नगर रहीम नगर पंद नगर और किन तमाम जो कालूनिया बैद कालूनिया है जिनके पास मकानों की रहिस्टी है उसके बाद जूद भी उन मकानों को तोड़ने की कारवाई की नोड़िस लगा दी गई लाल निसान लगा दिया गया मन्वर और उन लोगों ने फिर आंदोरन सुरू किया लकिन उस शहर में 713 जे मलिन बस्तिया है उन सब मलिन बस्तियों को तोड़ने की सरकार ने आदेश कर दिये और उसके बाद बड़े पैमाने पर जहर आंदोरन हुआ और उसके बाद बहुत दो मिले गए मानी मुखवंतरी जी से और तक मानी मुखवंतरी जी ने उस कारवाई को सगित कर दिया लेकि उस आदेश को बकान तोड़ने के आदेश को निरस्त नहीं किया गया और वो केवल कारवाई स्टगित करी गई है हमारी इसके माद्दान से मांग है कि जो आदेश को मानिय मुखमंतरी जी ने स्टगित करने का काम किया है उस आदेश को निरस करने का काम हो